Hello friends, welcome to study with Dev. Study with Dev YouTube channel पर मैं देवेंद्र आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन बटन ज़रूर ऑन कर लीजिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे bsc nursing counselling date के बारे में। bsc nursing की जो काउंसलिंग डेट है वो कब तक आने वाली है, क्या उसकी पॉसिबिलिटीज़ बन रही है, क्या उसकी जानकारी आपके सामने रखूंगा। आज किस प्रकार आपकी किस कितने स्टेप्स में आपकी काउंसलिंग होने वाली है और कितने चरणों में आपकी काउंसलिंग होगी, क्या क्या पूरी प्रोसेस में आपको इसमें बताऊंगा। पहले हम डेट के बारे में बात करेंगे, फर्स्ट राउंड कब से कब तक चलने वाला है। सबसे पहले अगर अपन RUHS की ऑफिशियल वेबसाइट पर अगर अपन जाकर देखते हैं तो अभी तक काउंसलिंग से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन इन लोगों ने अपलोड नहीं की है। आज हो चुकी है 24 फेब, यानी कि कंप्लीट एक महीना अपने एग्ज़ाम को हो चुका है, क्योंकि आप सभी को पता है 25 जनवरी को आपका एग्ज़ाम हुआ था और जनवरी जो होता है 31 दिन का होता है, ठीक है, 31 दिन का होता है, तो 6 और इस प्रकार 6 और 24 यानी कि आज 24 प्लस 6 कितने दिन हो गए, टोटल 30 दिन आपके कंप्लीट हो चुके हैं। लेकिन अभी तक आपका कोई भी शेड्यूल एंड नोटिफिकेशन रिलीज नहीं हुआ है। तो ये नोटिफिकेशन कब तक रिलीज होगा इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले अपन देख लेते हैं, आपको जो एक बार जानकारी दे दूं, 25 फेब को आपके लिए 25 फेब आपके लिए अहम रहने वाली है। बस इतना ही बताऊंगा, आगे बात आगे करेंगे। 25 फेब आपके लिए बहुत ही अहम इन्फॉर्मेशन रहेगी। इस दिन क्या रहेगी वो बताऊंगा आगे। पहले सबसे पहले अपन RUHS के एडमिशन वाले सेक्शंस पर, नर्सिंग वाले सेक्शंस पर जाकर अपन देखते हैं। तो यहाँ पर देखते हैं अपन, तो यहाँ पे हमें सेंट्रलाइज एडमिशन्स पर जाकर अपन देखेंगे तो यहाँ पर हमें क्या चीज़ प्राप्त होती है देख सकते हो आप। तो यहाँ पर अपन जाके देखते हैं, एक मिनट, दोबारा से RUHS, तो उस एडमिशन वेबसाइट पर जाकर अपन देखते हैं तो हमें क्या प्राप्त होता है। वहाँ पर अभी कोई भी इंफॉर्मेशन काउंसलिंग से रिलेटेड अपलोड नहीं की है। bsc nursing वाले सेक्शंस पर अपन जाकर देखेंगे तो कोई भी वेबसाइट पर कोई भी अपडेट अभी तक नहीं दे रखा। लास्ट टाइम जो आपका रिजल्ट आया था उसी के अकॉर्डिंग, उसके अलावा कोई भी इन्फॉर्मेशन वेबसाइट पर अपलोड नहीं कर रखी। तो आप सभी लोग घबराए ना, बिल्कुल बिल्कुल भी ना घबराए। आपकी काउंसलिंग के लिए आज यानी कि 24 फेब है आज, आज शाम को या फिर कल श्योर है 100% है आपकी काउंसलिंग का नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया जाएगा। चाहे काउंसलिंग आपकी 26 से स्टार्ट हो या 27 से स्टार्ट हो, लेकिन नोटिफिकेशन 25 से पहले पहले 25 को शाम तक किसी भी हालत में रिलीज कर दिया जाएगा। ये सीधी कॉन्फ्रेंस या सीधी जो बात हुई है RUHS के अकॉर्डिंग हमें बात बता रहे हैं। RUHS के सूत्रों के मुताबिक ये बात हम आपको बता रहे हैं, इसी वजह से वीडियो बनाकर बताना पड़ा, नहीं तो मैंने वैसे टेलीग्राम पर इन्फॉर्मेशन दे दी थी 25 फेब को या।
तो बच्चों, पढ़ाई में डाउट आते हैं, सॉल्व नहीं हो पा रहे, घबराओ मत, इसका सॉल्यूशन है डाउटनट ऐप। जिस भी सवाल में आपको डाउट है उसकी फ़ोटो खींचो, क्रॉप करो, पाँच सेकंड के अंदर अंदर उसका वीडियो सॉल्यूशन मिल जाएगा, वो भी बिल्कुल फ्री में। यानी अब आप पूछिए अपने अनलिमिटेड सवाल कहीं भी कभी भी। अब चाहे आपका सवाल क्लास छठवीं से बारहवीं, IIT-JEE या NEET, का हो या फिर CBSE, UP, Bihar, Rajasthan other state board का हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, physics, chemistry, math, biology, science, आपके सभी सवालों के जवाब मिलेंगे सिर्फ डाउटनट ऐप पर। साथ ही डाउटनट पर चल रही है नौवीं से बारहवीं IIT-JEE NEET के बच्चों के लिए ऑनलाइन क्लासेज, जिसका हिस्सा बनकर देश के सभी राज्यों के बच्चे लिख रहे हैं रैंक फर्स्ट। तो आज ही डाउटनट ऐप इंस्टॉल करो और अपने सभी डाउट भगाओ और टॉप रैंक ले आओ।
या 24 को आपका नोट, यानी कि 24 आज और या 25 को आपका नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया जाएगा। हो सकता है काउंसलिंग की प्रक्रिया भी 25 फेब को नोटिफिकेशन के साथ ही स्टार्ट ये कर दे, ठीक है। तो एक बात आप ध्यान रखना, काउंसलिंग के लिए प्रक्रिया के लिए नोटिफिकेशन आज आ जाएगा, आज या कल, ठीक है। दूसरी बात, काउंसलिंग का जो रहने वाला है, कितने दिन लगभग काउंसलिंग चलेगी, लगभग 6 से 7 दिन आपकी चॉइस फिलिंग एंड पेमेंट चलने वाला है। तो आपको पूरी स्टेप में बताता हूँ, चलिए हम आगे देखते हैं फुल स्टेप के लिए। तो जो पूरी स्टेप जो रहेगी आपकी काउंसलिंग की क्या स्टेप्स रहने वाली हैं उसके बारे में हम बात करेंगे। तो एक मिनट, तो दोस्तों हम काउंसलिंग प्रक्रिया की हम बात करेंगे। काउंसलिंग, एक मिनट, काउंसलिंग प्रोसेस की हम बात करेंगे तो काउंसलिंग प्रोसेस क्या रहने वाली है इसके बारे में हम बात करेंगे। तो काउंसलिंग प्रोसेस आपकी क्या रहने वाली है, कब तक आपकी काउंसलिंग स्टार्ट होगी, इसके बारे में हम बात करेंगे। तो काउंसलिंग प्रोसेस में आपको 4 राउंड देखने को मिलेंगे। कितने राउंड देखने को मिलेंगे? 4 राउंड देखने को मिलेंगे। कौन कौन सा? फर्स्ट राउंड होगा, सेकंड होगा और थर्ड होगा। जो तीनों राउंड है फर्स्ट सेकंड थर्ड, ये सभी क्या होने वाले? ऑनलाइन होने वाले हैं। क्या होने वाले दोस्तों? ऑनलाइन होने वाले हैं। इसके अलावा जो फोर्थ राउंड होगा जिसे मॉपअप राउंड भी बोला जाता है, मॉपअप मॉपअप राउंड भी जिसे बोला जाता है, ये आपका होता है ऑफलाइन, ठीक है। ऑफलाइन ये आपका राउंड होगा, ठीक है। ऑनलाइन 3 होंगे और फोर्थ जो होगा एक मॉपअप राउंड होगा, ये ऑफलाइन होने वाला है, ठीक है। ये राउंड्स के बारे में मैंने आपको बता दिया। इसके अलावा फर्स्ट राउंड में लगभग 80% सीट्स फिलअप हो जाती है। फर्स्ट राउंड में 80% सीट्स जो होती है वो फिलअप हो जाती है, ठीक है। ये बात आप ध्यान रखना, 80% सीट्स फिलअप हो जाती है। और जो काउंसलिंग स्टार्ट होगी, काउंसलिंग स्टार्ट होगी लगभग आप मानकर चलो 26 या 25 से मानकर चलो आप, अगर 25 से काउंसलिंग स्टार्ट होती है तो 4 मार्च तक, यानी कि 25 फेब से, 25 फेब से आपकी काउंसलिंग स्टार्ट होती है तो 4 मार्च तक लगभग आपकी काउंसलिंग चलने वाली है, ठीक है। तो यानी कि 4 दिन ये और 4, यानी कि टोटल 8 दिन आपकी काउंसलिंग चलेगी। और 4 दिन यानी कि 8 दिन आपकी काउंसलिंग मानकर चलिए, मिनिमम इतना टाइम आपको RUHS देगा, क्योंकि bsc nursing में थोड़ा लंबा या ज़्यादा स्टूडेंट्स है इस वजह से इतना टाइम दे रहे हैं। अन्यथा पैरामेडिकल वगैरह में 5 दिन का ही टाइम RUHS, 5 या 6 दिन का टाइम RUHS ने दिया है, लेकिन bsc nursing में 8 दिन का टाइम आपको मिनिमम देने वाला है RUHS। इसके साथ साथ 8 दिन के बाद प्लस 3 डेज, 2 से 3 डेज और मान लीजिए, 2 या 3 दिन आप मानिए, यानी कि लगभग छः या सात, छः या सात को, छः या सात मार्च को आपका जो फर्स्ट अलॉटमेंट लेटर है वो रिलीज होगा। फर्स्ट अलॉटमेंट लेटर आपका रिलीज होने वाला है छः या सात मार्च को। और छः या सात मार्च से, छः या सात मार्च से यानी कि सात को रिलीज होगा तो सात से, सात से लेके बारह तेरह तक, तेरह तक आप तेरह मार्च तक मानकर चलिए, तेरह मार्च तक आपको कॉलेज में रिपोर्टिंग का टाइम दिया जाएगा। कॉलेज में क्या दिया जाएगा? रिपोर्टिंग का टाइम आपको दिया जाएगा। तो ये रिपोर्टिंग का टाइम भी आप देख सकते हो, इतना आपका रिपोर्टिंग टाइम रहेगा, यानी कि लगभग छः दिन या पाँच से छः दिन, इसमें संडे भी आ सकता है, कोई छुट्टी भी आ सकती है, तो उसकी समस्त जिम्मेदारी आपकी होगी, आर एच एस इसमें कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। इसलिए मैं आपसे बोलूँगा कि आप अपने डॉक्यूमेंट्स रेडी रखिए, डॉक्यूमेंट्स आप बना के रेडी रखिए। डॉक्यूमेंट्स के लिए आपको परेशान ना होना पड़े। जो एफिडेविट है और जो मेडिकल सर्टिफिकेट है वही आपको बाद में बनाने पड़े, उससे पहले आप अभी अपने सारे डॉक्यूमेंट्स रेडी कर लीजिए ताकि आपको अपडेट टाइम से मिल जाए। ठीक है, तो ये टाइम से आपका काम हो जाए, आपको परेशान ना होना पड़े, इसलिए डॉक्यूमेंट्स आप अभी से रेडी रखना। कट ऑफ के बारे में आपको जानकारी दी जाएगी, आपके कोई भी सवाल एंड क्यूरीज रहती है। हमारा जो 11 बजे वीडियो आता है, कौन सा वाला आप सभी को पता है, 11 बजे हमारा कौन सा वीडियो आता है, वही वीडियो आता है जिसमें आपके सभी कमेंट्स के सॉल्यूशन दिए जाते हैं। तो उस वीडियो में कमेंट्स जरूर करेगा, दूसरे दिन आपका सॉल्यूशन उठाकर उसका रिप्लाई मिलेगा अवश्य। ठीक है, और कट ऑफ के बारे में भी उसी में डिस्कस किया जाता है। तो आपका फर्स्ट राउंड में, ये फर्स्ट राउंड में तेरह तक, तेरह मार्च तक या तेरह से पंद्रह मार्च तक, पंद्रह मार्च तक आपका फर्स्ट राउंड कंप्लीट हो जाएगा। श्योर है पंद्रह मार्च तक फर्स्ट राउंड कंप्लीट हो जाएगा। यानी कि कुल मिलाकर अगर आपकी काउंसलिंग पच्चीस से स्टार्ट होती है तो पच्चीस से स्टार्ट होती है तो पच्चीस तक, पच्चीस मार्च तक, पच्चीस फेब से होती है तो पच्चीस मार्च तक आपका तीन राउंड कंप्लीट नहीं हो पाएंगे। तीन राउंड मुश्किल, पूरा मार्च आपका जाएगा, इन तीनों राउंड के चक्कर में पूरा मार्च चला जाएगा। फिर मॉपअप राउंड का कभी पता नहीं कब भी हो सकता है। ठीक है, तो मॉपअप राउंड में क्या होता है, हर हर कॉलेज का अलग अलग नोटिफिकेशन निकलता है। वेबसाइट पर कोई भी नोटिफिकेशन आपको देखने को नहीं मिलता है, वेबसाइट पर कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आता। जो भी नोटिफिकेशन आता है वो कॉलेजेस के जो डिपार्टमेंट होते हैं, जहाँ वहाँ के अधीक्षक होते हैं, उसके ऑफिस से कार्यालय से नोटिस निकलता है और डायरेक्ट कॉलेज में चस्पा दिया जाता है। उसके बाद स्टूडेंट्स के अकॉर्डिंग जो, जो आ, कोई भी जुगाड़ कर सकता है, कैसे भी एडमिशन करवा सकता है। ये बात आप ध्यान रखना। अगर आप पूरी जानकारी लेना चाहते हो कि कहाँ नोटिस निकला है कहाँ नहीं निकला, तो हमारे टेलीग्राम के चैनल हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, हर सभी नोटिफिकेशन वहाँ पर आपको डाल दिए जाएंगे और वहाँ पर आपको इन्फॉर्मेशन कर दी जाएगी। तो दोस्तों ये वीडियो में अपडेट थी, आपको वीडियो अच्छी लगी हो लाइक जरूर करना। काउंसलिंग फीस के बारे में ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, काउंसलिंग फीस आपकी पाँच सौ पचास रुपये लगने वाली है, पाँच सौ पचास रुपये आपकी काउंसलिंग फीस रहेगी, जो आप ऑनलाइन या ऑफलाइन दोनों तरीक़ों से आप चालान अपना जमा करवा सकते हो काउंसलिंग का। तो ये सारी जानकारी आपको I think अच्छी लगी होगी और अपडेट पाने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए, बने रहिए, हर अपडेट आपको टाइम से मिलेगी। लैब असिस्टेंट के लिए हमने अभी आपके लिए राजस्थान जीके की टेस्ट सीरीज स्टार्ट की है। टेस्ट सीरीज आपको बिल्कुल फ्री रहेगी, फ्री ऑफ कॉस्ट टेस्ट रहेगा। आपको वहाँ पर स्कोर भी बताया जाएगा, कितना स्कोर आपके बन रहा है, कितने क्वेश्चंस थे, कितने नंबर गलत है, कौन सा सही आंसर होगा इसका, कौन सा गलत है, वो सब वहाँ आपको मिलेगा बिल्कुल फ्री में। टेलीग्राम पर मैं लिंक प्रोवाइड करवा चुका हूँ और लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दी है, तो आप वहाँ जाकर उसको देख सकते हो। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा ये आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। मुझे पता है नेगेटिव लोग नेगेटिव ही कमेंट करेंगे, तो आप कोई बात नहीं, नेगेटिव नेगेटिव होते ही हैं हर जगह। तो दोस्तों आप अब और भी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। पैरामेडिकल के लिए आज आपके लिए कट ऑफ आ जाएगी, कितनी कट ऑफ आपकी रहने वाली पैरामेडिकल की वो आज आपको हम बता देंगे। शाम तक आपको वीडियो पैरामेडिकल का मिल जाएगा। तो दोस्तों पैरामेडिकल काउंसलिंग अगर आपके अच्छे नंबर हैं तो आप करवाइए, जितने कितने नंबर वालों को करवाना चाहिए, कितने वालों को नहीं करवाना चाहिए, ये भी जानकारी मैं आपको दूंगा। सभी को पता होना चाहिए, जानकारी के अभाव में बहुत सारे काउंसलिंग नहीं करवा पाते, तो आप जानकारी के अभाव में ना मरे, जिंदा रहना है तो अच्छे से रहिए, ठीक है। काउंसलिंग करवाइएगा, आपको ही प्रॉफिट होने वाला है। धन्यवाद दोस्तों, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले इन्फॉर्मेशन के साथ जल्दी ही।